राव साहब के लड़के ने ऐसा सिस्टम बिठाया है कि यूपी हो, बिहार हो, राजस्थान हो, हरियाणा हो, हर जगह पर सिक्का चल रहा है। नाम एलविश यादव, बिग बॉस का फाइनल और एलविश यादव। मानो कि एलविश यादव के नाम पर गांव-गांव में आर्मी तैयार हो चुकी है। बच्चा बच्चा एलविश यादव के नाम का झंडा लेकर घूम रहा है। बच्चा बच्चा अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर छोरा राव साहब वाला गाना लगाकर एलविश यादव को सपोर्ट कर रहा है। लोगों से कह रहा है कि एलविश यादव को जिताइए। लेकिन एलविश यादव ने ऐसा क्या किया कि इतनी तगड़ी फैन फॉलोइंग बनी, तो उसका कारण यह वाला फोटो है। जय श्री राम, दोनों तरफ भगवा झंडा, गले में भगवा गमछा। और एलविश यादव के बारे में इतना जानिए कि जिस गाड़ी पर भी एलविश यादव चलता है उस गाड़ी के पीछे Hindu नाम का स्टिकर चिपका होता है। यह एलविश यादव का कमाया हुआ कहिए आप धन है, जो कमाई आज उसके काम आ रही है। आगे एलविश यादव ने कैसे अपने सिस्टम को हिंदुत्व के दम पर खड़ा किया और बिग बॉस में जाने के बाद वही लड़का एलविश यादव नाम का एक साधारण सा लड़का पूरे भारत में आप कहिए कि किसी सुपरस्टार से भी बड़ा टीआरपी बन चुका है। इसी की कहानी आगे आपको बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले कुछ लोगों के मन में बड़ा कंफ्यूजन है कि लड़का यादव है तो यादव का सपोर्ट मिल रहा है। अब लड़का यादव है तो हो सकता है कि कुछ यादव सपोर्ट यादव के नाम पर कर दे, लेकिन सिर्फ यादव सपोर्ट नहीं कर रहा। उसका उदाहरण हम आपको प्रमाण के साथ देते हैं। आप अपना मोबाइल उठाइए, अपने दोस्तों का WhatsApp status, Instagram story, post जाकर चेक कीजिए Facebook पर। आपका दोस्त यादव नहीं है लेकिन फिर भी वो राव साहब वाला गाना अपने स्टेटस पर डालता है, एलविश यादव का गाना स्टेटस पर डालता है, सिस्टम पे सिस्टम बिठा रखा छोरा जाट का, यह वाला गाना अपने स्टेटस पे डालता है, जो दिखाता है कि जाति के नाम पर तो कम से कम एलविश यादव का सपोर्ट नहीं हो रहा है। अब एलविश यादव का चरित्र जरा सा समझिए। एलविश यादव एक बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से बातचीत करते हैं। राव साहब का छोरा योगी आदित्यनाथ से पूछ देता है कि मथुरा में कब तक मंदिर बनवाइएगा, अयोध्या में आपने बनवा दिया, हमारे मथुरा में भगवान कृष्ण है, वहां पर कब बनेगा? योगी आदित्यनाथ मुस्कुराकर एलविश यादव को कहते हैं कि बनेगा, सब कुछ समय के हिसाब से चल रहा है और एलविश जी समय आने पर वह भी होगा। अब एलविश यादव का जरा सा आप उस वाले मतलब कि फैन फॉलोइंग जो है वो क्यों इतना तगड़ा है, इसको समझिए। सबसे पहली बात, एलविश यादव कट्टर हिंदू, ऐसा हिंदू कि अगर हिंदुत्व के विरोध में कोई बोल देता है, अगर धर्म पर कोई उंगली उठा देता है, तो एलविश यादव वीडियो बनाकर उसको रगड़ डालता है। एलविश यादव की पहली ताकत, सबसे बड़ी ताकत, और इसी ताकत के दम पे सिस्टम पे सिस्टम चल रहा है। अब एलविश यादव का और सारा जरा सा आप समझिए, हो सकता है कि बिहार में, उत्तर प्रदेश में कुछ यादव यादव के नाम पर सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन आप मेजोरिटी देखेंगे तो यादव के नाम पे सपोर्ट नहीं हो रहा है, बल्कि एल्विश के करिश्माई चेहरे के कारण सपोर्ट हो रहा है। एलविश यादव का अपना एक यूनिक स्टाइल, एलविश यादव का हिंदुत्व के लिए बोलना जो एक धड़े को सीधे एलविश यादव के सपोर्ट में लाकर खड़ा कर देता है। और अगर आपको हम नाम रखकर बताएं तो कई सारे बड़े-बड़े यूट्यूबर जो तमाम अलग-अलग समयों पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार या मंदिर वगैरह को लेकर टिप्पणी करते हैं, तब तब राव साहब का छोरा अपने YouTube से आता है, आकर जवाब देता है, और राव साहब के छोरे का जवाब देना लोगों को इतना पसंद आता है कि एल्विश आर्मी बनकर तैयार हो जाती है। फिलहाल एलविश यादव बिग बॉस के फाइनल में है। अगर वोटिंग के लिहाज से बात किया जाए तो कहा जा रहा है कि सिस्टम के आगे कोई टिकेगा नहीं। एलविश यादव नाम के एक लड़के ने, जो एक सामान्य परिवार से निकलता है, आगे बढ़ता है, और उस लड़के ने जाकर झंडा गाड़ दिया कि आज बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, चाहे वो आलिया भट्ट हो, चाहे वो बड़े-बड़े लोग हों बॉलीवुड के, वो कह रहे हैं कि एलविश यादव में बात तो कुछ है। बाकी अब एलविश यादव कहां तक जाते हैं, आगे क्या कुछ करते हैं, इन तमाम चीजों को आप अपनी आंखों से देखते रहिए। बाकी बिग बॉस में आपका फेवरेट कौन है, आप किसको चाहते हैं कि उसका इस बार डंका बजे, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी एलविश यादव के फैंस के लिए यह वीडियो था, वीडियो को शेयर कीजिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे अंकित खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।